भाई आपकी सबसे पहली कार मुझे पता है वो थी ओल्टो जी हाँ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप एक मिडल क्लास फैमली से हैं जैसे मैं हूँ और हमारी पहली कार ओल्टो ही थी अगर ऐसा है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताईएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं रिव्यू विकास कैसे हैं आप बई अल्टो को हमने कई दशकों से देखा है और वो सबसे पहली पसंद रही है हर एक इनसान की जो एक कार खरीदना चाहता है अल्टो की बात करें तो भाई इससे बहतर कार रफ इंटफ यूज के नई नवेली ओल्टो फिर से सड़कों पे राज करने के लिए मारूती की हर एक कार वन अफ दबेस्ट होती है अपने कटेगरी में जैसे जब ब्रीजा लॉंच हुई मैंने आपको बताया कि ब्रीजा में क्या-क्या फीचर्स है क्यों ये वन आफ दब मोस्ट सक्सेस्वल क है अपने सेग्मेंट की उसके बाद आई भाई हमारी ग्रैंड विटारा उसका भी मैंने आपको बताया कि क्यों ये बन सकती है वन अफ दब बेस्ट कार इन इट्स सेग्मेंट और अब जब ऑल्टो आएगी तो आपको पता है कि सबसे पहले इसी चैनल पे आपको वॉकरा अप्शन के साथ ये आएगी 48 PSN 69 Nm का टॉर्क के साथ एक उप्शन इसमें और आ सकता है कि अगर इसको पावर बढ़ाया जाए या फिर एक डूल जेट पेट्रोल इंजन के साथ आया जाए तो इसमें 67 PSN 89 Nm का टॉर्क के साथ आ सकती है 5-speed manual आपको इसमें मिलेगा और हो सकता है कि 5-speed automatic भी आपको इसमें मिल जाए भाई ऑल्टो किफायती है तो CNG में भी आएगी ही आएगी तो जिसको CNG कार लेनी है वो इसका वेट कर सकते हैं प्राइसिंग की बात करूँ तो लगबर 3-3.5 लाग रुपए के आसपास एक शोरूम ये लाँच होने की पूरी स नहीं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जाखे आप देख सकते हैं तो भाई इंतिजार मुझे भी है इंतिजार आपको भी है नई नवेली आल्टो का तो कैसी लगी आपको आल्टो कमेंट में जरूर बताईएगा वीडियो इंफ़बिटल लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा मिलता हूं अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए